मेरा नाम जैसरी पटल है मेरा गुजरत में रहती हूँ रेकी की जब मुझे पहचान हुई तो मैंने जैवाय का कॉंटेक्ट किया मैं अच्छली मुझे फिसीकल ट्रॉमा और इमोर्सनल ट्रॉमा से बहुत खुजर रही थी रेकी लेवल 1 से मैं जैवाय से के साथ जुड़ी रेकी से जुड़ी हूई हूँ उनसे उनके साथ काम कर रही हूँ मेरे बहुत सारे डाउक्स थे जैसे के मैंने फिजिकल प्रब्लेम्स मेरे हैं मुझे महत बढ़िया उसमें रिजर्ट मिला है इसी वज़े से मैंने रेकी में आगे जाना मुना सिप समझा और मैं आज रेक पूरा तीन दिर हमारा बहुत अच्छे से रहा है पूरा मिल पतलब जो भी हमने सोचा था उससे वह सब में मुझे मिला है यहां पर आके और अभी रेकी के साथ आगे जैबाय का सपोर्ट हमारा पूरा है और आगे जाने का आगे जाते रहेंगे मुझे सबसे बढ़ा कर पाई हूँ त्यों तीन महीने से तो मुझे ज्यादा बैटर लग रहा है और अभी में इसमें आगे जा रहे हूँ और इस्टुट का स्पिरिट्योल अवेर्नेस का और जैबाय का मुझे पूरा सपोर्ट है तीन दिन के वरक्सोप में जब सर्रे जो में जिस तरह से हमार जल्दी समझ में आजाई इस तरह से हमको सबी क्वेस्टन के आंसर मिला है और टेक्निक वाइस भी बहुत बढ़िया है एक्मस्पेर वाइस भी बढ़िया पर रहा प्रहा है इसके अलावा हमको लाइफटाइप मेंबर से मिलती है मैं इसने पहले भी लेवल की है उसमे जब भी लेवल खतम होने के बाद मैंने जब भी पॉन किया है, मेरा जुड़ी डाउट था, सर ने हमें हमेशा सपोट किया है, जब भी हमने कुछ क्रेश्चन लेगे गए तो तभी हमारा साटिस्पेक्शन जिस तरह से मिले उस तरह से उन्होंने मुको आंसर दी है, हर बार सपोट किया है, और अभी भी पीचर लेवल तक हम बहुचे है, उनके सपोट के साथ ही पहुचे है, मुझे यहां आखकर 100% स्राटिस्पेक्शन मिला है, और आगे भी मैं सर के साथ जुड़ी हूँ हूं और सर हमारा आगे भी सपोट करते है, हमको यहां से बहुत बढ़ी सब्सक्राइब करते हैं, तो मैं रेकमेंड करना चाहूंगी कि अगर आपको मतलब रेकी में आके जाना है, तो आपको मतलब रेकी में आके जाना है, आप स्पुइचल अवेडनेस के साथ जूड सकते हो, और रखर जाये भावसार के साथ जूड के अपने स्पुइचल जरनी को आगे ले जा सकते हो, तो मिड़नाम वनीता बारापत्रे है, और मैं घंधी नगर एंदावाद से बोटी हूं, मैं सर से, मैना यानि मैंने रेकी मैंने पहले भी लिए, उस्ते बहुत भटके रहा, कि सर का सिखाने का तरिका है, जो फ्रेंली रहते हो, और पूरी जो डिटेल्स रहती है, वो पूरी यानि हमें कहीं रहाद की इ aparece, कि नहीं, ये क्या है, पूरा वो कहते है न, उसे कि अंदर जाए के पूरा सिखाते है, कि हम तिम दीन सर के सात है, मैं पहली बार ही जुडी हूं सर से, लेकिन मुझे यह नहीं लगा कि मैं पहली बार ही सर से मिल वूरbas ठाट है Laurel मुझे делать हूं सर कर दिया कि घ्र ऑँ सर से बात कि तब दी वह थे को सिर जुड़े रहना चाहिए। और मैंने Grandmaster Street तो ऐसे ली थी कि अपनी family को secure कर सकूँ और जिसे कभी ऐसी help लगती है उन्हें में दें सकूँ पर सर से मिल के लगता है कि नहीं, इस field में हमें आगे जाना चाहिए और सर से जुड़ने का मोखा मिल रहा है तो उसे बिल्कुल उठाना चाहिए मैं प्रिती गल्या हूँ, सूरत से आई हुई हूई हूँ, केशन रेकी के लिए यहां, एंडाबाद में, जैसर के पास मैंने तीनों लेवल यहां पर यहां पर किये थे, लेकिन भाउसर से बात करता अच्छा लगता है यहांने इसा नहीं के पहली बारण लोग यहां पर आते हैं तो हमको कॉंफर्ट लगेगा, तो भी दूसरी बार आएंगे ना, पहला दूसरा और तिसरा सब फर्स्ट लेवल, सिंड और थर्ड तीनों फिनिश किया आराम से और बाद में टीचर्स लेवल में भी मैं आ गई अच्छा लगा, और आगे की लाइफ में भी सर पूरा सपोर्ट करने के दिए रेरी है, और कुछ भी क्वेश्चन है तो हारम से या ने हम जो समझ में आये उस तरह के से हमको, हमारा क्वेश्चन को हमको हैंडल करते हैं लोग, और मुझे इसा लग रहा था कि मैं क्या करू हैंगे इसमें, कन्फिज हो रही थी, लेकिन हो गया, सबसे पहले तो टीचर्स बनके सब को सीखाने की और करने की बात तो साइड पे हैं लेकिन जो हमारा ग्रोथ है, हमारी हमारी जो लाइफ है, जो मनुश्या उतर बार बार नहीं देलता है, उसमें कुछ करना है, यानि क कि इदर जाएं, क्या करें, सब लोग बटक जाते हैं, डिप्रेशन में आके, कोई इदर उदर टाइम बेस्ट करके, या तो कर्मों के इसाब से इदर उदर बटक जाते हैं, लेकिन सही रास्ता जो दिखाते हैं, जिसको गुरू चाहिए, सबसे बेटर तो ये गुरू मिल कि इसे ही मिली हैं, और देखी सिखाने वाले का भी बहुत बड़ा उसमें ओ रहता हैं, मेरा नाम मिस्तिष निहल है, मैं अन्दा बात तुछ आख से हूं, मेरी लाइप में बहुत टेंसन था, मैं बहुत दिप्लेशन में चले गई थी, मेरी साधी पहले छूप गई थी, मुझे बहुत बाइट हर्ट हूं, इसे मेरी लाइप में बहुत चले गई थी, उसके बात में चसा से टैRO रिलिंग सिखा, और टैरो रिलिंग से मुझे सारे सवर के जवाप नीले, इससे लॉए लाइप में बहुत चैंची साया और टैरो और ली लिंग का एक जब मुझे बहुत अच्छे से जवाब मिल रहा था और मेरी फेमिली को भी इससे बहुत फाइदावा, सब फेमिली में भी सब को बहुत सारी प्रब्लम थी, वो भी रेकी से स्वाल होने लगी, तो फिर मैंने सोचा कि मैं रेकी का ग्रांड मास्टर लेवल सिप कर लूं, तो झाल झाल झाल